एक viewer का question है कि worthwhile क्या है तो friends मैं आपसे कहुँगा कि worthwhile का इस्तिमाल हम तब करते हैं जब हमें कहना हो कोई चीज किसी चीज के हिसाब से अच्छा है या बेहतर है या ठीक है यानि कोई चीज पैसा के हिसाब से या time के हिसाब से सही है बेहतर है इसी बात को कई बार हम लोग अपने डेली लाइफ में कहते हैं सवारत है जैसे मूबी देखना सवारत हुआ वहाँ जाना सवारत हुआ या काम करना सवारत हुआ यानि या काम करने के लिए जो मैंने पैसा खच किया या जो मैंने टाइम लगाया वो जाया नहीं गया वो उसके एवज में ठीक था या सही था लगता है आप समझे नहीं आईए कुछ एक्जामपर्स देखते हैं ताकि आपके डाउट केडियर हो सके अगर आपको कहना हो कि या मूबी ठीक है या या मूबी सही है या मूबी पैसे के एवज में ठीक है या समय के एवज में ठीक है इसे देखने से पैसा नुकसान नहीं होगा या वक्त जाया नहीं होगा तो इस सेंटेंस के रियाब कहेंगे या मूबी ठीक है या सही है या देखना सवारत है अगर आपको कहना हो कि या mobile ठीक है यानि पैसे के हिसाब से या mobile सही है इसे खरीदे में कोई हर्ज नहीं है यानि इस mobile को खरीदना सवारत है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे अगर आपको कहना हो कि या घर ठीक है या घर सही है या घर बेहतर है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे इस house is worthwhile यानि या घर ठीक है बेहतर है अच्छा है मानने जे अगर आप एक दुकान से लैपटॉप ले रहे हैं और आप किसी से पूछ रहे हैं कि इस लैपटॉप की ये कीमत है क्या ये लैपटॉप सही है तो अगर आदमी कहें हाँ ये लैपटॉप खरीदना सही है या य इस लैपटॉप इस वर्थवाइल यानि ये लैपटॉप सही है या बेहतर है तो फ्रेंट्स उमीद करता हूँ कि आपको वर्ड वर्थवाइल का मतलब समझ में आया कि वर्थवाइल का मतलब होता है किसी चीज की इवज में कोई चीज ठीक है बेहतर है या उसे लेना या करना सवारत है यहां मैं बता दू कि ऐसे बहुत सारे इस्ट्रक्चर जानने के लिए आप मेरे अप्रिकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे कॉस्टंस के साथ तब तक के लिए